हेलो दोस्तों, मैं माला Manu ki sweetgarden में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। ये मिट्टी का पॉट है और मैं इस पॉट में एडेनियम का प्लांट लगाई हुई हूँ दोस्तों। ये सीमेंट का पॉट है और इसमें टिकोमा का प्लांट लगा हुआ है। और देखिए मैं इसमें कलर भी की हुई हूँ। अस्तर सिर्फ आगे से मैं की थी और ये मिट्टी का बड़ा सा पॉट है तो मैं इसमें भी कलर कर चुकी हूँ। तो आज मैं अपने गार्डन के पॉट का कलर करूँगी, मिट्टी के पॉट का कलर करूँगी, सीमेंट के पॉट में कलर करूँगी और टीना वाले पॉट में कलर करूँगी। कौन सा पेंट पॉट में करने से बहुत टिकाऊ चलता है। लगातार मैं तीन साल से अपने गार्डन में पॉट में कलर कर रही हूँ तो मैं हर तरह के पॉट में कलर की हूँ। तो देखिए मैं डिस्टेम्पर प्लास्टिक पेंट रखी हूँ और इनामल पेंट भी रखी हूँ। मैं दोनों का बहुत यूज की हूँ। मैं और दूसरा सस्ता वाला पेंट यूज नहीं की हूँ, इसलिए मुझे उसकी जानकारी नहीं है। ये ब्रश भी मैं रखी हूँ दोस्तों। तो मिट्टी वाले पॉट और सीमेंट वाले पॉट में टेम्पर प्लास्टिक पेंट का हमने बहुत ज़्यादा यूज किया है। लगातार तीन साल से मैं अपने गार्डन में पॉट का कलर करती हूँ, इसलिए मुझे बहुत अच्छी तरह से इसके बारे में जानकारी हो चुका है दोस्तों। मिट्टी के पॉट में आप कोई भी पेंट करेंगे तो इसका पेंट हटने लगता है दो तीन साल के बाद दोस्तों। लेकिन सीमेंट वाले पॉट में यदि आप पेंट करते हैं डिस्टेम्पर प्लास्टिक पेंट तो इसका कलर बहुत लंबा चलता है। देखिए एशियन पेंट है और पाँच सौ अस्सी रुपये में मुझे एक लीटर मिला है, तो मैं इसे ही ज़्यादा यूज करती हूँ। पहले बहुत सारे पॉट में मैं कलर कर चुकी हूँ, इसमें जो बचा हुआ कलर है उससे कुछ पॉट हमारे बचे हुए हैं उसे मैं कलर कर रही हूँ। इस दीपावली मुझे बहुत ज़्यादा पॉट में कलर नहीं करना पड़ता है, क्योंकि मैं जो पहले पॉट में कलर की हूँ वो अभी चल रहा है बहुत अच्छे से दोस्तों। तो कुछ हमारे पॉट बचे हुए थे उसे मैं कलर कर रही हूँ। तो मैं आपको यही अच्छी तरह से शेयर कर रही हूँ दोस्तों कि आप देखें और आप देख करके ही समझ जाएंगे कि इसका कलर कितना अच्छा निखर करके आता है। इसमें बहुत ज़्यादा शाइनिंग रहता है। सीमेंट वाले पॉट में तो बहुत लंबा चलता है दोस्तों। तीन साल से मैं लगाई हूँ और मेरे अगल-बगल में आप रेड कलर के बहुत सारे पॉट देखे होंगे, उसमें बहुत लंबा चल रहा है दोस्तों, एक बार भी ख़राब नहीं होता है। तो सीमेंट वाले पॉट में बहुत लंबा चलता है। देखिए कितने हमारे सीमेंट वाले पॉट में लगे हुए हैं और एक बार ही मैं तीन साल पहले की थी, इसका कलर बहुत अच्छा निकल करके आता है दोस्तों, इसीलिए मैं ये प्लास्टिक पेंट ही यूज करती हूँ। तो देखिए मिट्टी वाले पॉट में फिर से मैं इसमें कलर करूँगी। इसका कलर थोड़ा-थोड़ा हट गया है तो मैं एक बार इसमें थोड़ा सा ब्रश मार दूंगी तो बहुत अच्छे से इसमें कलर आ जाएगा दोस्तों। पहले से इसमें कलर है ही, थोड़ा सा साइड साइड से हटा है, उसे मैं फिर से दोबारा कर रही हूँ दोस्तों। इस तरह से करने से हमारे पॉट बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगने लग जाते हैं दोस्तों। तो देखिए सभी पॉट में हमने कलर कर दिया। कलर करने के बाद हमारा पॉट कितना खूबसूरत लगता है दोस्तों। कलर आप अपनी पसंद से ले सकते हैं दोस्तों। मैं येलो और रेड का ज़्यादा रखी हूँ अपने गार्डन में। तो देखिए टीने वाले पॉट भी हमारे गार्डन में बहुत ज़्यादा है और टीना वाला पॉट में तो इनामेल पेंट बहुत ही बढ़िया होता है दोस्तों।
ये पेंट भी मैं तीन साल पहले की हूँ और सभी हमारे पॉट बहुत अच्छे से कलर किए हुए हैं दोस्तों। टीना वाले पॉट में इनामिल पेंट बहुत ज़्यादा लंबा चलता है और सीमेंट और मिट्टी वाले पॉट में आप डिस्टेम्पर लगाइए दोस्तों। तो देखिए यहाँ पे मैं टीना वाले पॉट में फिर इनामिल रेड कलर ली हूँ और मैं इसमें पेंट करूँगी। टीना मैं कट करके रखी हुई, इसमें प्लांट लगाना है विंटर का कुछ मुझे। तो देखिए सभी को मैं फिर से कलर करूँगी दोस्तों। टीना को मैं कैसे कट करती हूँ और कैसे मैं इसमें होल बनाती हूँ, कैसे इसे पॉट बनाती हूँ, टीना वाला पॉट क्यों अच्छा होता है terracegarden के लिए, मैं शॉर्ट वीडियो में अपलोड कर चुकी हूँ दोस्तों। आप मेरे लॉन्ग वीडियो को भी देखिए दोस्तों। जितना प्यार आप मुझे शॉर्ट वीडियो में देते हैं उतना ही प्यार मुझे लॉन्ग वीडियो में आप लोग दे दोस्तों। मुझे बहुत मेहनत करना पड़ता है वीडियो बनाने के लिए और मैं जो भी बनाती हूँ अकेली होती हूँ, फिर भी ट्राईपॉड से बहुत मुश्किल से मैं वीडियो बनाती हूँ आप लोगों के लिए दोस्तों, क्योंकि मैं जो भी करती हूँ आपके साथ शेयर करती हूँ और ईमानदारी पूर्वक मैं शेयर करती हूँ। जो सही होता है और सही अच्छा होता है वही मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए आपसे बातें करते करते मेरे तीनों पॉट में इनामल पेंट से कलर हो गया। इनामल पेंट जब आप यूज करते हैं तो तारपीन के तेल से ब्रश को अच्छी तरह से साफ़ कीजिए, हाथ में लग जाता है उसे भी तारपीन के तेल से आप बहुत अच्छी तरह से साफ़ करेंगे तो पूरी अच्छी तरह से हट जाता है दोस्तों। तो देखिए तारपीन का तेल लूँ मैं और कपड़े से इसे अच्छी तरह से साफ़ कर लूँगी तो तुरंत ये साफ़ हो जाता है दोस्तों। तो बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं करना पड़ता है। इनामल पेंट से कलर करते समय थोड़ा सा कपड़ा को बचाना होता है क्योंकि कपड़े में लगता है तो जल्दी नहीं हटता है दोस्तों। कैसा लगा वीडियो? अच्छा लगा तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करें। Bye bye, take care.